Hello students, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Differential Geometry का नेक्स्ट लेक्चर लेके आया हूं और इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा Osculating Circle और curvature. ये osculating plane में लाई करेगा, इसकी इक्वेशन क्या होती है और इस पर इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन भी बताऊंगा। तो चलिए पहले हम इसको पढ़ते हैं। Osculating Circle या the circle of curvature. The osculating circle at a point P and any curve C is the circle which has 3 point which the curve at P. That is, it is also known as circle of curvature and its center is called center of curvature. मैंने आपको बताया था कि osculating plane आखिर होता क्या है, उसकी मैंने डायग्राम भी बताया था और आज भी बताऊंगा, और उसी में हम एक सर्किल बनाएंगे जो osculating plane में होगा, फिर उसकी आपको हम इक्वेशन बताएंगे। ठीक है, चलिए तो ये टी टेंजेंट वेक्टर और यहां प्रिंसिपल नॉर्मल, इस वाले पार्ट को हम osculating plane कहते हैं। और यहां मैंने एक कर्व बना दी, ये P point है, ये बाय नॉर्मल कहलाता था और इसी में मैं एक सर्किल बना रहा हूं। ये मैंने एक सर्किल बना दिया, यहां से ये सेंटर C और इसका पॉइंट C मान लिया, रेडियस यहां से यहां तक A और ये P is the position vector R। तब इसकी इक्वेशन क्या होती है? ये तो सर्किल की इक्वेशन आपने कॉम्प्लेक्स में भी पढ़ी होगी। ये C is the centre और ये P is the position vector of R और C is the position vector of C। तब इसकी इक्वेशन होती थी R, इसमें से R minus C का मोड करें, डिफरेंस R minus C का मोड करें तो वो किसके इक्वल होता था? A के। यहां आप वेक्टर लगाएंगे क्योंकि C और R दोनों ही पोजीशन वेक्टर हैं, दोनों ओर का स्क्वायर कर देते हैं तो R minus C का square equal to A square. आप चाहें तो इसके मोड को हटा सकते हैं, पॉजिटिव रहेगा, equal to A square. Where अब यहां लिख सकते हैं आप आर क्या है, इसके लिए लिख रहा हूं, R is the position vector of a point P and C is the, ये वाला vector, C is the position point या position vector of centre C and is कहलाएगा ये radius of sphere.
अब ये कर्व are में है, जब यहां पोजीशन वेक्टर are है तो मैं लिख सकता हूं let position vector r equal to R S। ये कर्व बना दिया इसलिए ये दर्शा रहा हूं, वरना कोई जरूरत नहीं है। तब इसकी जगह पे बन जाएगा आर एस माइनस सी का होल स्क्वायर, इसे इधर ले आओ, इक्वल टू 0। ये आर एस एक ही बात है, इसका मतलब है r is the function of s, इसलिए लिखा है क्योंकि यहां मैं एफ एस से इसे डिनोटेड कर दूंगा, बाकी इसकी कोई जरूरत नहीं है, इससे ही काम चल जाता। यहां तक आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आर क्या है, position vector at P point पर, सी क्या है, पोजीशन वेक्टर सेंटर सी पर, और इक्वेशन आप जानते ही हैं, ये सर्किल की इक्वेशन होती है। आइए तो अब मैं इसे ऐसे लिखूंगा यहां पर F S equal to R minus C का होल स्क्वायर माइनस के ए स्क्वायर इक्वल टू 0। यहां आर एस की जगह पे मैंने आर ही लिख दिया, ये तो इसके लिए लिखा था कि मुझे यहां एफ से दर्शाना था, F is the function of S। मेरा गला खराब है थोड़ा सा। 4 3 पॉइंट कॉन्टैक्ट, अब बनाएंगे 4 3 पॉइंट कॉन्टैक्ट। इसका मतलब है आप एफ एस इक्वल टू 0 रखोगे, एफ डैश इक्वल 0 रखोगे, F double dash S equal 0 रखोगे। आइए जब हम एफ एस इक्वल 0 रखें तो ये क्या होगा, आर बार माइनस सी का होल स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा, अगर मैं इसे 0 रख दूं तो इधर पहुंच जाएगा इक्वल टू ए स्क्वायर। ये सेकंड इक्वेशन, क्योंकि फर्स्ट इसी को मान लिया था तो यही लौट के आएगी सेम यही वाली। इसका डिफरेंशियल करना है, एक बार डिफरेंशियल करेंगे और किसके बराबर रखेंगे, 0 के। तो यहां को डिफरेंशियल हो गया अब एफ डैश एस, तो इधर वाले का डिफरेंशियल हो गया 2 R S minus C bar, अंदर का करोगे आप तो इसका हो जाएगा आर डैश और ए स्क्वायर का क्या हो जाता 0, इसका 0 होगा। पहले पावर के अकॉर्डिंग करिए, पावर के अकॉर्डिंग फिर अंदर को आर को होगा केवल आर डैश, आर डैश को हम टी कहते हैं। इसका मतलब 2 गया 0 में, इसे 0 के बराबर रखेंगे, ये कह रहा था F dash equal to 0, this implies 2 गया 0 में, इसे मैं आर ही लिख सकता हूं, minus C R dash equal to 0, इसकी जगह पे टी लिख दीजिए, आर माइनस सी और यहां टी इक्वल टू 0। ये इक्वेशन थर्ड मैं यहां दिखाई देता हूं क्योंकि आर डैश होता है T R upon D S और इसे हम क्या कहते हैं टी। अगर मैं इसे एस में रिप्रेजेंट नहीं करता तो इसके डिफरेंशियल इंपॉसिबल थे, ठीक है। अब डबल बार करना है डिफरेंशियल तो इसी का कर लेंगे, एक बार इसका डिफरेंशियल हो गया, या यहां से उठा लीजिए, लो यहां से इसी से ले लीजिए बाई थर्ड, क्योंकि मुझे एफ डबल डैश करना एक बार कर लिया और दोबारा करेंगे हम, तो ऐसे लिखेंगे एफ डबल डैश एस। तो इसका दोबारा करेंगे, इधर देखिए इसका कर लीजिए दोबारा, आर माइनस सी की मल्टीप्लाई, इसका डिफरेंशियल हो गया टी डैश प्लस अब टी की तो मल्टीप्लाई और इसका डिफरेंशियल हो गया are dash equal to किसके बराबर रखते हैं इसे, जीरो के। तो आर माइनस सी बाहर टी डैश प्लस इसको टी, are dash को भी हम टी कहते हैं और ये यूनिट वेक्टर होते हैं, तो t dot t equal to 1 और टी डैश का मान होता है कप्पा एन। क्या होता है? Kappa n। ये सब मैंने आपको बताए हैं। तो आर माइनस सी यहां बार लगा लेना, ये तो कप्पा एन हो गया प्लस 1 इक्वल टू 0, क्योंकि इसका मान 1 हो गया। आर माइनस सी और एन कप्पा होता है 1 upon rho plus 1 equal to 0, rho की पूरे में मल्टीप्लाई कर दो तो r minus c n plus rho equal to 0। तो ये एक इक्वेशन बन गई थर्ड के बाद। यहां लिखे देता हूं r minus c n equal to minus rho, ये आपकी चौथी इक्वेशन बन गई, सेकंड, थर्ड और ये फोर्थ, फर्स्ट यहां थी। इसके आगे देखिए मुझे ये साफ करना होगा आगे के लिए। तो इस इक्वेशन से हम क्या देखा, यहां से देखिए बाई थर्ड से r minus c dot t है और टी क्या है, टेंजेंट के लिए, और जिसमें osculating plane था। और यहां से देखते हैं r minus c dot principal है, ये प्रिंसिपल है नॉर्मल एन वाला अभी जो मैंने डायग्राम बताया था। तो इससे क्या सिद्ध होता है बाई थर्ड से, तो मैं यहां लिखे देता हूं by third so that r minus c lie in normal plane, normal plane, but by definition, definition इसकी यहां जो लिखी थी वो कह रही थी कि लाई करेगा osculating plane में। Definition, it is also lie in osculating plane, osculating plane, that is ये अब r minus c is proportional होगा प्रिंसिपल नॉर्मल के, क्योंकि ये इसमें लाई कर रहा है प्रिंसिपल नॉर्मल में। तो इसे मैं लिख सकता हूं r minus c equal to lambda n। क्या लिख सकते हैं, लैम्डा एन। now ये हो गया लैम्डा एन, इसे नंबर डाल दीजिए आप, चौथे के बाद पांचवा नंबर डाल दीजिए।
अब ये यहां जो दे रखा है r minus c equal lambda n, आप यहां रख दीजिए इसमें बाई सेकंड से r minus c equal to a square, यहां रख देंगे आप lambda square n square equal to a square, n dot n इसका मान भी 1 होता है, तो lambda square equal to a square, इसका मतलब लैम्डा बराबर ए। अब यहां से आप देखेंगे लैम्डा स्क्वायर बराबर ए मिल गया। अब हम लैम्डा की वैल्यू अगर रख दें फोर्थ में, यहां पर एन के पास are minus सी में रखो, अगेन बाई फोर्थ इक्वेशन से देखिए, इससे r minus c dot n equal to कितना है, माइनस के रो, यहां रख दीजिए अब के लैम्डा डॉट एन और एन ये रहा इक्वल टू माइनस रो, इसका मान फिर 1 हो गया, यहां बचा लैम्डा बराबर माइनस रो, यहां भी लिख दीजिए n dot n equal to 1। अब यहां से देखिए जो आपने माना था r minus सी बराबर लैम्डा एन बाई फिफ्थ से, इसके लिए ही मैं कर रहा था r minus सी, यहां c लगा दीजिए equal to lambda n, this imply c बराबर हो गया r minus lambda N, और लैम्डा की वैल्यू आप रो रख देंगे माइनस का रो, तो c बराबर हो गया r plus rho into n। तो ये इक्वेशन रिक्वायर्ड इक्वेशन निकली आपकी सर्किल की। क्लियर? तो यहां तक मैंने हर पॉइंट बताने की कोशिश करी है, उम्मीद करता हूं ये समझ में आया होगा। और अब मैं इस पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले रहा हूं, मेरी थोड़ी तबीयत डाउन चल रही है, मेरा गला ज्यादा खराब है, ठीक है। चलिए तो अब इस एग्जाम्पल को देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है और कोशिश करूंगा एक एक पॉइंट समझ में आए। जैसी इक्वेशन मैंने सर्किल की बताई थी, सेम इक्वेशन स्फीयर की होती है, वहां रेडियस की जगह पर कैपिटल आर लिखते हैं, बस कोई अंतर नहीं है, इसलिए मैंने दूसरा आर्टिकल आपको नहीं बताया। क्वेश्चन दे रखा है, find the equation of osculating sphere and osculating circle at point 1 2 3 on the curve. ये कर्व दे रखी है। तो चलिए सबसे पहले मैं इसे पोजीशन वेक्टर are में चेंज करता हूं। हम क्या जानते हैं, पोजीशन वेक्टर are बराबर होता है xi yj zk। तो यहां पोजीशन वेक्टर are x की जगह पर क्या है, 2t plus 1 बाहर i, 3t square plus 2 बाहर j, plus 4t cube plus 3 बाहर k। अगर मैं यहां रखूं एट t बराबर 0 तो यहां पॉइंट बनेगा i, यहां 2j बनेगा और यहां 3k। इसका मतलब यह हो गया कि पोजीशन वेक्टर r की अगर जरूरत पड़ेगी i plus 2j plus 3k आप लिख सकते हैं। आइए यहां से अब हम r dot निकालते हैं, इसका नंबर 1 डाल देते हैं बाई फर्स्ट।
R dot equal इसका एक बार डिफरेंशियल टी का 1 2i plus इसका 3 दूनी 6 टी जे प्लस 4 तिया 12 टी स्क्वायर के। दोबारा करिए इसका आर डबल डॉट, ये 0 प्लस 6j plus 24 t k। एक बार और करिए इसका, तो ये 0 प्लस 0 प्लस 24 k ये हो गया। इसका मतलब यहाँ 2i plus 6tj ये हो गया। और ये अब मैं निकाल रहा हूं एट टी बराबर 0 पर, एट टी इक्वल टू 0 पर आर डॉट की वैल्यू सिर्फ 2i I, R double dot की वैल्यू आई सिर्फ 6j और आर ट्रिपल डॉट की वैल्यू आई केवल 24k। ये मैंने सारी वैल्यू निकाली क्योंकि ये स्फीयर में जरूरत होगी। आइए अब हम क्या जानते हैं। Now let equation of osculating sphere, तो इसकी इक्वेशन होती है r minus सी का whole square equal to r square. बस ये होती है, ये ध्यान रखना, वहां ए स्क्वायर थी और यहां कैपिटल आर है, ठीक है। आइए ये मैं नंबर डाले देता हूं सेकंड, क्योंकि फर्स्ट मैंने यहां डाल दिया। वेयर यहां लिखे देता हूं आर क्या चीज है और सी क्या चीज है, तो सी के लिए लिखे देता हूं c is position vector of the centre of osculating sphere, that is मान लीजिए सी बराबर इसके पॉइंट मैंने मान लिया alpha i beta j plus gamma k। जरूरत पड़ेगी वहां मैं रख लूंगा, और इनके मान ही तो निकालने हैं, अल्फा बीटा गामा स्फीयर के सेंटर निकालने हैं, इसीलिए ये मैंने मान लिया। अब 22 सेकंड से हमें निकालना है 4 पॉइंट्स, क्योंकि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकालना है। सर्किल के लिए हम 3 करते हैं और स्फीयर के लिए 4 करते हैं। Now 4 points contact are, यही आ जाएगा अभी तो। 4 पॉइंट कॉन्टैक्ट्स are, इसका मतलब होता है इसका 3 बार डिफरेंशियल करना। पहली बार डिफरेंशियल करना बाई सेकंड, इसका एक बार डिफरेंशियल करोगे 2 आर डिफरेंशियल में यहां लिख देता हूं so that differential with respect to t by second in 3 time, 3 बार करना होगा। अगर सर्किल होता तो 2 बार करना होता है क्योंकि वो 2 डायमेंशन है, यहां 3 डायमेंशन है। तो एक बार डिफरेंशियल करिए पावर के अकॉर्डिंग, और अंदर का हो गया आर डॉट, are का हो गया 0, 2 गया 0 में, आर माइनस सी बाहर r dot equal to 0। Second के बाद ये थर्ड इक्वेशन बन गई। अभी इसका एक बार और करो, R minus C की मल्टीप्लाई इसका हो गया आर डबल डॉट। अब इस आर डॉट की मल्टीप्लाई इसका जीरो, इसका आर डॉट हो गया, तो मैं यहां स्क्वायर कर देता हूं इक्वल टू 0। अभी एक बार और होगा क्योंकि तीन बार करना है। आर माइनस सी की मल्टीप्लाई इसका हो गया ट्रिपल डॉट, अब इसकी तो मल्टीप्लाई इसका अंदर का होगा केवल आर डॉट। अब इसका आ जाइए पावर के अकॉर्डिंग आर डॉट, are का R double dot equal to 0। यहां वेक्टर जरूर लगा लें R minus C R triple dot, ये 2 और 1 3 है गए, R dot R triple dot double dot equal to 0। पांचवी इक्वेशन बन गई। अब हमें क्या करना है, इस इक्वेशन में वैल्यू रख के आर डॉट की, आर डबल डॉट, इन सब की वैल्यू निकालनी है, जिससे हमें अल्फा बीटा गामा की वैल्यू मिल जाएगी। आइए तो by third equation, now by third equation से करते हैं। R minus C dot R dot equal to 0। R की जगह पे आप यहां रखेंगे कहां है I plus 2j plus 3k, क्योंकि टी बराबर 0 पे ले रहे हैं, तो आई की आर की जगह पे क्या है यहां आई प्लस के 2j plus 3k minus C की वैल्यू आपने निकाल ली थी, यही निकाली थी alpha I minus beta j minus gamma k। R dot की वैल्यू आपको यहां मिल गई थी, ये रही 2i। R dot की वैल्यू ये रही, सी की वैल्यू ये रही और टी पॉइंट पर आर की वैल्यू ये रही, ये निकाल दी मैंने आर, इसमें रख दिया। अब इसे हमें सॉल्व करना है। आई कॉमन तो 1 माइनस अल्फा बाहर आई प्लस 2 माइनस बीटा बाहर जे, 3 माइनस गामा बाहर के dot 2i equal to 0। 2i की डॉट इसके साथ होगी तो 2 1 माइनस अल्फा, इसके साथ होगी 0, इसके साथ होगी 0 इक्वल टू 0। 2 गया 0 में, 1 माइनस अल्फा इक्वल 0, अल्फा बराबर 1। देखिए ये सारे क्वेश्चंस आर्टिकल सब बड़े बड़े होते हैं, कोई छोटा क्वेश्चन नहीं है आप ये सोच रहे हो। एक एक पॉइंट हर बात बता के चलूंगा, समझना आप ही का काम है, ठीक है। चलिए तो इससे हमें मिला केवल अल्फा की वैल्यू, इसे लेंगे चौथी इक्वेशन से तो हमें बीटा की मिल जाएगी। बाई फोर्थ यहां लिख रहा है R minus C R double dot plus R dot का square equal to 0। R minus C में डायरेक्ट लिखे देता हूं, ये लिख रहा आर माइनस सी हल होके, तो ये आया 1 माइनस अल्फा बाहर आई प्लस 2 माइनस बीटा बाहर जे प्लस 3 माइनस गामा बाहर के। आर डबल डॉट की वैल्यू हमारे पास आई थी 6j, वो हमने मिटा दिया, कहां है उसकी वैल्यू हमारे पास आई थी 6j, और आर डॉट का स्क्वायर आप करेंगे तो इसका स्क्वायर हो गया 4 इक्वल टू 0।
तो जे की डॉट इसमें होगी 0, जे की डॉट जे के साथ होगी तो 6 2 माइनस बीटा, इसमें होगी 0 प्लस 4 इक्वल टू 0। ये हो गया 2 minus beta equal minus 2/3, solve कर लेना तो बीटा बराबर हो गया 2 प्लस 2/3, 3 2 6 और 2 8, 8/3। तो यही लिखे देता हूं, बीटा की वैल्यू मिली आपको 8/3। अब इसमें रखेंगे गामा की वैल्यू, तो इसका मान भी सेम यही आएगा by fifth equation, 1 minus alpha बाहर आई, 2 माइनस बीटा बाहर जे, 3 माइनस गामा बाहर के। और यहां फिफ्थ इक्वेशन में ट्रिपल डॉट की वैल्यू 24 के थी, आप इन दोनों का डॉट करेंगे तो 0 आ रहा था, 0 आई की डॉट जे में करोगे तो 0, यहां 2i की डॉट 6j में करना है तो क्या आएगा, 0 आएगा। आर डॉट की वैल्यू 2i है, आर डबल डॉट की वैल्यू 6j, इन दोनों का डॉट करेंगे I dot J unit vector है तो 0 होगा। इसकी डॉट इसमें होगी 0, इसमें होगी 0, इसमें रह गई 3 माइनस गामा इंटू 24, 24 गया 0 में, 3 माइनस गामा इक्वल टू 0, gamma बराबर 3। तो हमें यहां से गामा की वैल्यू 3 मिल गई। हमने ये सारे काम किए तब जाके हमें इसके पॉइंट मिले, सी के सेंटर अल्फा बीटा गामा, हमारे पास सब कुछ तैयार है, इसी की जरूरत थी। अब हम स्फीयर की इक्वेशन वाला फॉर्मूला लगाएंगे। हाँ, अभी कैपिटल आर की वैल्यू और निकालनी है। चलिए, तो हमारे पास अल्फा बीटा गामा की वैल्यू मिल गई, तो सी का मान क्या होगा? सी बराबर बताया था मैंने alpha I beta j gamma k। This imply C की वैल्यू अल्फा की जगह पर आई, बीटा की जगह पर 8/3 जे और गामा की जगह पर 3k, ये मिल गया। अब हमें क्या करना है, कैपिटल आर की इसकी वैल्यू कैसे निकालें। तब now equation of sphere at वही t बराबर 0 पर, तो r की वैल्यू मैंने बताई थी आपको i plus 2j plus 3k minus c की वैल्यू आपने निकाल ली है i minus 8/3 j minus 3k का whole square equal to r square. यहां से कैपिटल आर की वैल्यू मिल जाएगी। देखिए आई से आई कट गया, के से के कट गया, 2 माइनस 8/3 बाहर जे का whole square equal to r square. 3 दूनी 6, 6 में 8 गए 2/3, तो ये हो गया 4/9, जे डॉट जे 1 हो जाएगा। ऐसे लिख दो 4/9 जे का square equal to r square. इसका मतलब आर स्क्वायर बराबर 4/9। नाउ अब निकाल दो इक्वेशन ऑफ ऑस्कुलेटिंग स्फीयर। यही इक्वेशन है, पोजीशन वेक्टर are minus के सी का whole square equal to r square. R बराबर क्या होता है आप जानते हैं, x I plus y j plus z k minus c आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं, आई माइनस 8/3 j minus 3 k, minus लगाएंगे सब में चूंकि माइनस लग रहा है, का whole square equal to r square की वैल्यू 4/9। बस इसे कैसे सॉल्व करना है, यहां से x minus 1 बाहर i plus y minus 8/3 बाहर j plus z minus 3 बाहर k का whole square equal to 4/9। जब होल स्क्वायर होता है तो आई जे के गुणांकों का वर्ग कर देते हैं बस। तो इसका आया x minus 1 का होल स्क्वायर, y minus 8/3 का होल स्क्वायर, z minus 3 का होल स्क्वायर 4/9। देखिए इसमें 3 का वर्ग है बटे में और यहां भी है, क्यों ना पूरे में 9 की मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। तो यहां हो जाएगा 9 x minus 1 का होल स्क्वायर, ये 3y minus 8 बन जाएगा, अपॉन एलसीएम लेंगे कट जाएगा, यहां 9 z minus 3 का होल स्क्वायर, यहां केवल 4 आया। इसे खोल दीजिए, 9 एक्स स्क्वायर माइनस के 2x plus 1, यहाँ 3 3 9 वाई स्क्वायर प्लस 8 8 64 माइनस के 3 6 18 दूनी 36 y plus 9 z square minus 6z plus 9 equal to 4। अब दिखाई ना दे रहा होगा, आप इधर से साफ कर देते हैं, अब इसकी कोई जरूरत नहीं है। आ गया, बस थोड़ा सा और रहा है, ठीक है। चलिए तो ये मैंने पूरा सॉल्व करके यहां लिख दिया, ये तो तुम सब जानते हो कि सॉल्व कैसे करना था, बस इकट्ठा करना था, ये कर दिया। लेकिन अभी मुझे सर्किल की इक्वेशन चाहिए, क्योंकि जब स्फीयर होता है उसके ऊपर से छल्ला अगर आप काटते जाएं तो वो सर्किल बन जाता है। osculating plane में सर्किल की इक्वेशन तब बनेगी कि वो छल्ला वाली इक्वेशन आए और स्फीयर की एक जगह रखी जाए, तब कहते हैं हम उसे ग्रेट सर्किल या osculating plane का सर्किल। तो अभी तो मुझे थोड़ा काम और करना है, देखिए the osculating circle is the intersection of the osculating plane, that is इसकी इक्वेशन क्या होती है, r minus r, r dot, r double dot equal to 0। इसे कैसे सॉल्व करें, इसे मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, r minus, ये तो डॉट हो गया, r dot cross r double dot equal to 0। ये a b c है तो a dot b cross c। अब ये कैसे निकालूं, हम निकाल चुके हैं r dot का मान 2i आता था, बाकी 0 j 0 k लिख लो। R double dot की वैल्यू 6j आती थी, तो 0 k plus 0 i। इनका हम क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकालेंगे ये आप जानते हैं, आई जे के, यहाँ 2 0 0 0 6 0, इससे खोलेंगे 0, इससे के से खुलेगा केवल, तो 6 दूनी 12 है, इसका मतलब 12 है, के आ गया r dot cross r double dot. अब इसकी वैल्यू अगर मैं आपसे कहूं position vector r equal x I plus y j plus z k, तो ये आर आपने 0 पे निकाल लिया था, i plus 2j plus k 3k रख दीजिए इसमें, तो यहां x I plus y j plus z k minus इसकी वैल्यू i minus के 2j और माइनस 3k, और यहां आपका आया इसका मान 24k equal to 0। यहां x minus 1 बाहर आई, y minus 2 बाहर j plus z minus 3 बाहर k, और 24k equal to 0। इससे डॉट करोगे 0, इससे 0, k dot k 1, तो z minus 3 into 24 equal to 0 या z minus 3 equal to 0। ये इक्वेशन और निकल के आई। अब इन दोनों को आप रख दो, इसको और इसको, तो ये अब एक ग्रेट सर्किल बन जाता है। हेंस अतः equation of osculating circle is, equation ये रही 3x square 3y square 3z square minus के 6x minus 12y minus 18z plus 50 equal to 0 और दूसरी z minus 3 equal to 0। इस प्रकार ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। उम्मीद करता हूं मैंने जितनी मेहनत करी है मुझे थोड़ा सा फल आप जरूर देंगे। अगर आपने अपने एक फ्रेंड को मेरी वीडियो शेयर कर दी तो मुझे बहुत खुशी होगी, क्योंकि मेरा गला खराब होने के बावजूद भी मैं आपकी सेवा कर रहा हूं।